ओके गुड इवनिंग एवरीवन जैसा कि आप सभी को पता था कि हम अभी तक ज्यामिति या ज्योमेट्री के बारे में पढ़ रहे थे। इसमें भी यदि हम पिछले कुछ क्लासेज की बात करें तो पिछले कुछ कुछ क्लासेज में हमने वृत्त के कुछ कॉन्सेप्ट पढ़े थे। वृत्त या सर्कल से रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट पढ़े थे। ठीक है? अब पिछली क्लास की यदि मैं बात करूँ तो पिछली क्लास में हमने क्या पढ़ा? पिछली क्लास में हमने ये पढ़ा था कि अर्धवृत्त क्या होता है, सेमी सर्कल क्या होता है और उसकी हम परिधि कैसे निकालते हैं। ठीक है? ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था जो हमने पढ़ा और ये तो हम ऑलरेडी सीख ही चुके थे कि वृत्त की परिधि या जो उसका परिमाप होता है वो क्या होता है। ठीक है? पिछली कुछ क्लासेज में हमने एक या दो क्लासेज में इन दोनों टॉपिक्स के बारे में पढ़ा। अब जैसा कि हर क्लास में करते आए हैं, एक क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं हम इन्हीं कॉन्सेप्ट पर बेस्ड। क्वेश्चन आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इसमें क्या दे रखा है? इसमें आपको जो वृत्त है उसका परिमाप दे रखा है। आपको वृत्त का परिमाप दे रखा है और आपको आपसे उस वृत्त की त्रिज्या पूछी है।
बड़ा
अच्छा, रईस नाम से जो बच्चा है प्लीज़ अपने आप को म्यूट कर लीजिए। रईस नाम से, हाँ जी, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन सभी को अपनी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। क्वेश्चन है कि यदि वृत्त का परिमाप चौवालीस सेंटीमीटर है, 44 सेंटीमीटर है, तो वृत्त का या वृत्त की त्रिज्या क्या होगी, ये आपको बताना है। ठीक है, तो सभी बच्चे इसका आंसर करेंगे, सभी बच्चे इसका आंसर करेंगे। परिमाप आपको दे रखा, देखिए परिमाप का फॉर्मूला हम ऑलरेडी सीख चुके हैं कि वृत्त का परिमाप क्या होता है, उसकी सहायता से आप निकालने की कोशिश कीजिए। बहुत बढ़िया, आंसर आना स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, कुछ बच्चों ने हाँ आंसर तो किया है। ठीक है, चलिए, कुछ बच्चों ने हाँ आंसर तो किया है। देखते हैं कि कितने बच्चों का आंसर सही है, वो अभी देखने में पता चलेगा। बट अभी बाकी के बच्चे, हाँ, जिन्होंने आंसर नहीं किए, सभी बच्चे आंसर करेंगे। अभी भी आधे बच्चों ने ही आंसर किया है केवल।
आधे बच्चे बचे हैं जिन्होंने आंसर नहीं किया है। जिन बच्चों ने अभी अभी ज्वाइन किया है, उनके लिए मैं बता दूँ कि लास्ट क्लास में हमने वृत्त के परिमाप के बारे में ही पढ़ा था, ठीक है? अब उसी पर बेस्ड ये क्वेश्चन है जिसमें आपको वृत्त का परिमाप दे रखा है 44 सेंटीमीटर और आपको वृत्त की त्रिज्या बतानी है कि वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। सात बज के छह मिनट हुए हैं, हम दो मिनट वेट करते हैं, सात बज के आठ मिनट तक वेट करते हैं। आ, सभी बच्चे इसको सॉल्व करेंगे और अपना आंसर पोल सेक्शन में बताएँगे कि आंसर क्या है। सभी बच्चे सॉल्व करेंगे इसको। सभी बच्चे जल्दी से सॉल्व करेंगे, बस एक मिनट और बचा है, बस एक मिनट और बचा है, जल्दी से सभी बच्चे सॉल्व करेंगे। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, जल्दी से सॉल्व करेंगे, बस एक मिनट और बचा है आपके पास। लास्ट तीस सेकंड्स बचे हैं, थर्टी सेकंड्स बचे हैं, जल्दी से आंसर कीजिए। अभी भी सभी बच्चों ने आंसर नहीं किया है, काफी बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने आंसर नहीं किया है, सभी बच्चे आंसर करेंगे। बीस सेकंड्स और बचे हैं, ट्वेंटी सेकंड्स और हैं, जल्दी से आंसर कीजिए। ट्वेंटी सेकंड्स और हैं, दस सेकंड्स हैं, लास्ट दस seconds, ten seconds, five seconds, five, four, three, two, one, समय समाप्त। अच्छा, इस क्वेश्चन में ना, अच्छा ठीक है, देखते हैं कि क्या आंसर होगा। इस क्वेश्चन में अलग-अलग आंसर आया काफी बच्चों के, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे, हम साथ में मिलके सॉल्व करते हैं। तो आपको ये बताना है, देखिए क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, हमें दे रखा है वृत्त का परिमाप दे रखा है। क्या दे रखा है? परिमाप दे रखा है वृत्त का, ठीक है। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। वृत्त का परिमाप कितना है? 44 सेंटीमीटर। अब ये तो क्वेश्चन में दे रखा है ना वृत्त का परिमाप, और आ, हम जानते हैं कि वृत्त का परिमाप क्या होता है, कोई बताएगा? वृत्त का परिमाप क्या होता है, कोई बताएगा? फॉर्मूला पढ़ा था हमने एक, वृत्त के परिमाप टू पाई are बिल्कुल सही बात है कि जो वृत्त का परिमाप है हमारे हिसाब से होता है टू पाई are.
Two pi R sir.
तो इस परिमाप की जगह हम टू पाई are लिख सकते हैं और ये बराबर होगा फोर्टी फोर के, क्योंकि यही तो दे रखा है इसमें क्वेश्चन में कि जो टू पाई are है या जो परिमाप है वो फोर्टी फोर सेंटीमीटर है। अब आपको क्या करना है, वृत्त की त्रिज्या बतानी है। देखिए त्रिज्या क्या है इसकी, आर, तो बस इसमें से आर ही तो निकालना है, इसमें से टू और पाई इन दोनों की वैल्यूज हमें पता होती है। ठीक है, चलिए इसको रखते हैं। इसको मैं पाई की जगह बाईस बटे सात लिखना था, ये क्वेश्चन में दे भी रखा था। पाई की जगह बाईस बटे सात लिखते हैं, गुणा आर बराबर चौवालीस, फोर्टी फोर। ठीक है, अगर ये आपको यहाँ तक समझ में आया है तो अब तो हमें बस ये सॉल्व करना है। आर बराबर क्या हो जाएगा, देखिए आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, दो गुणा बाईस गुणा आर अपॉन सात, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। जब हम आर का मान निकालेंगे ना तो सात का तो गुणा हो जाएगा, बाकी के इन दोनों का भाग होगा। कैसे, चौवालीस में सात का तो गुणा होगा, क्योंकि इन, इन सभी को हम दूसरी साइड ट्रांसफर करेंगे ना, और यहाँ आ जाएगा दो गुणा बाईस। अब जल्दी से सभी बच्चे सॉल्व करके बताइए आर का मान कितना आएगा यहाँ से, जल्दी से सभी बच्चे कमेंट में लिखेंगे आर का मान कितना आएगा यहाँ से, सभी बच्चे लिखेंगे, सभी बच्चे बताएँगे। एक ही बच्चे ने बताया अभी तक केवल, तीन ने बताया, तीन बच्चों ने बताया है, तीन बच्चों ने बताया अभी तक केवल। सभी बच्चे आंसर करेंगे, अंशुल शर्मा, रईस और हुसैन खान, सुमन जांगरा, चार बच्चों ने बताया, बहुत बढ़िया। सभी बच्चे बताएँगे आंसर कि यहाँ से आर का मान सॉल्व होके कैसे आएगा, कितना आएगा, सॉरी। चार बच्चों ने बताया केवल, पंकज के नाम से जो बच्चा है ओके, पाँच बच्चे हो गए। जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। Prince Kumar okay, Jitesh Kumar, Sushil okay, ठीक है, काफी बच्चों ने बताया, लेकिन अभी भी मिला जुला आंसर आ रहा है। कुछ बोल रहे हैं कि चौदह आएगा, कुछ बोल रहे हैं सात आएगा। अच्छा, तीन बच्चे हैं, अंशुल शर्मा, रईस, सुमन जांगरा और जितेश कुमार। आप ये बता सकते हो क्या, कोई भी अनम्यूट करके आप में से कोई भी एक जना कि कैसे आएगा इसका आंसर, इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, कोई भी एक अनम्यूट कर लीजिए। हाँ जी, अच्छा मैं नाम ले लेता हूँ, ठीक है, ऐसा करते हैं, रईस जो है, हाँ आप बता दीजिए, रईस के नाम से जो बच्चा है ना, आपने सबसे पहले आंसर किया था तो आप बता दीजिए। नहीं, आ, आ, आपसे पहले एक बच्चे ने आंसर किया था। आपने फोर्टी फोर, फोर्टीन कैसे लिखा, चौदह कैसे आएगा? अच्छा, जो भी आप सोचते हो, जरूरी नहीं है कि आपका सही हो या आपका गलत ही हो, जैसे भी आपने सॉल्व किया आप बता दें ताकि मैं आपको सही तरह से बता सकूँ, अगर आपको कुछ डाउट होगा तो। हाँ जी, रईस के नाम से जो बच्चा आप बता रहे हो, ठीक है, अंशुल शर्मा के नाम से जो बच्चा है, आपने 14 बताया था, आप बताओगे कैसे आएगा आंसर 14? अंशुल शर्मा के नाम से जो बच्चा है, आप बताओगे
सर मैंने तो कट किया था इनको इसलिए मैं
कैसे? हाँ वही मैं पूछ रहा हूँ, कैसे कट किया था एक बार ये बताओगे? मैं कटता हूँ, चलो बताइए आप कैसे करूँ कट,
सर बाईस को चौवालीस से कट किया था।
कितनी बार कट होगा?
बाईस दो दो आ जाएगा सर ऊपर।
दो आ गया अभी,
हाँ सात को दो मल्टीप्लाई चौदह आ जाएगा।
बट ये दो भी तो बच रहा है ना, आपने ये दो तो मिस कर दिया।
सर दो से दो कट जाएगा ना फिर। दो से दो।
दो से दो कट के फिर कितना बचा?
सात बजा सर।
और आपने चौदह लिखा था ना, सही है आपने, हाँ जी आपने मेथड एकदम सही बताया है।
गलती से लेके आ गया
देखिए आता तो है, पता है, मैं बस इसीलिए पूछ रहा था, जिस भी बच्चे ने चौदह लिखा है ना उनको सॉल्व करना तो आता है, लेकिन कहीं ना कहीं छोटी सी गलती कर दी होगी, इसलिए आपका आंसर गलत हो गया। अब ये सोच के देखिए, मान लो ऐसे ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ तो, तो, तो आपके मार्क्स कट जाते हैं ना, नंबर कट जाते हैं, जबकि आपको आता था सवाल। इसीलिए जब भी कोई भी सवाल करो आप उसका आंसर करने से पहले दो बार चेक कर लो कि जो भी आप आंसर कर रहे हो वो सही है या नहीं। देखिए मैं ये नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि आप सभी को आता तो है, लेकिन जल्दबाजी में शायद आप गलत कर देते हो, तो वो जल्दबाजी नहीं करनी है बस, ठीक है। चलिए तो इसको हम फिर से एक बार और समझ लेते हैं। बिल्कुल सही बताया जिस भी बच्चे ने बताया ना, हाँ, कि 22 से 44 कटेगा कितनी बार, दो बार, और इस दो से ये दो कैंसिल कट जाएगा, बचा कितना, केवल सात ही तो बचा, तो ये आएगा आर आ जाएगा सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। इसका मतलब ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है। ये तो था पिछली क्लास से संबंधित क्वेश्चन। अब हम आज का पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम वृत्त के क्षेत्रफल के बारे में सीखेंगे कि वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है। देखिए अभी तक हम परिधि के बारे में सीख रहे थे कि परिधि या सरकमफेरेंस क्या होती है। आपको ये थोड़ा सा ध्यान से समझना पड़ेगा कि परिधि का मतलब क्या है और सरकमफेरेंस का मतलब क्या है। इसको आपको थोड़ा सा ध्यान से समझना पड़ेगा। अगर आप ये समझ गए तो फिर आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होगे, तो फिर आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होगे। देखिए मान लो ये एक सर्कल है, ठीक है। अब इसकी परिधि का क्या मतलब है ये आपको ध्यान से समझना है। परिधि का मतलब है कि यदि मैं इसको, इसकी लंबाई नापूं, कैसे, यहाँ से स्टार्ट करके ऐसे चलूं, ये लंबाई नापूं इसकी यहाँ से और यहाँ तक, जहाँ से मैंने स्टार्ट की वापस मैं उसी पॉइंट पर यदि पहुँच जाऊँ, इसी पॉइंट पर, ठीक है, तो इसकी जो लंबाई है वो होती है टू पाई are, और यही इसकी परिधि होती है। यही इसकी क्या होती है, परिधि होती है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जो ये सर्कल है या जो वृत्त है, इसकी जो कुल लंबाई है चारों साइड से, वही परिधि कहलाती है, और उसका मान या उसका फॉर्मूला होता है टू पाई are.
ठीक है, अब फिर क्षेत्रफल क्या होता है? ये तो हो गया लंबाई। अच्छा, इसको ना दूसरे तरीके से और समझ सकते हैं। देखिए, आप पहले कमेंट में करके ये कमेंट में लिख के ये बताइए कि काफी लोग ना अपने हाथ में कड़ा पहनते हैं, कड़ा पहनते हैं ना, वो भी वृत्त के आकार का होता है कि नहीं? यस या नो? कड़ा पहनते हैं ना काफी लोग अपने हाथ में, वो भी वृत्त के आकार का होता है कि नहीं? होता है ना? बहुत बढ़िया, बिल्कुल, वो भी वृत्त के आकार का होता है। तो देखिए, फिर से आप परिधि को समझने की कोशिश कीजिए, आप परिधि को समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, परिधि को समझने का मतलब क्या है कि मान लो वो कड़ा ये है, ठीक है, और हमें उस कड़े की क्या निकालनी है, परिधि बतानी है कि परिधि क्या है। तो उसके लिए देखिए आपको क्या करना है, आपको, अच्छा इसको मैं थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूं ताकि आपको और क्लियर दिखे, ठीक है। ये मैंने और थोड़ा सा बड़ा कर लिया है, अभी आपको थोड़ा सा और क्लियर दिख रहा होगा, ठीक है। मान लो ये वही कड़ा है, अब आपको क्या करना है, इसकी परिधि बतानी है। तो देखिए इसकी परिधि बताने का एक और तरीका है कि आप इसको यहां से काट लीजिए, मतलब उसको एक जगह से काटिए और ये मुड़ा हुआ है ना, इसको बस सीधा कर दीजिए, ऐसे इसको एक सीधा बना दीजिए, ठीक है। अब सीधा बन गया तो अब इसकी लंबाई नाप लीजिए, बस इसकी लंबाई नापने पे जितनी वो आएगा वही इसकी परिधि होगी, ठीक है, वही क्या होगी, इसकी परिधि होगी। लेकिन डाउट कहाँ आता है कि ये तो कड़ा था, हमने उसको काट के और उसको सीधा कर लिया था और उसकी लंबाई नाप ली थी, लेकिन हम हर वृत्ताकार, जो भी वृत्ताकार आकृति होती है, हर उसकी जो परिधि है ऐसे नहीं निकाल सकते। जैसे आप मान लो टायर ही समझ लो, पहिया जो होता है, अगर आपको उसकी परिधि निकालनी हो तो अब उसको काटोगे तो नहीं ना, नुकसान हो जाएगा फिर तो। तो फिर उसकी परिधि कैसे निकालें? उसी की परिधि निकालने का एक फॉर्मूला था जो कि था टू पाई are, ठीक है, जो हमने अभी पढ़ा था। अब आ, इसके लिए हमें जरूरी है कि जो भी वृत्ताकार आकृति, चाहे वो कड़ा है या जो हाथ में चूड़ी है वो हो या फिर पहिया हो, कुछ भी, उसकी हमें त्रिज्या पता होनी चाहिए। अगर हमें त्रिज्या पता है तो इस फॉर्मूले से या इस सूत्र से हम उसकी परिधि निकाल सकते हैं। परिधि मतलब उसकी ये टोटल लंबाई कितनी है यहां से लेके यहां तक की, ठीक है। ये तो होती है परिधि, समझ गए, ये तो होगी परिधि। अब अब दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि अब हम पढ़ रहे हैं क्षेत्रफल के बारे में, तो फिर क्षेत्रफल क्या होता है, अब आपको ये समझना है क्षेत्रफल क्या होता है। देखिए मान लीजिए आपने अपनी कॉपी पर इस तरह का एक वृत्त बनाया है, ठीक है, आपने इस अपनी कॉपी पर इस तरह का वृत्त बना लिया। अब आपके पेज पर जहां भी आपने वो बनाया, कुछ जगह घेरेगा ना वो वृत्त, कौन सी जगह घेरेगा, ये वाली जगह घेरेगा ना, इतनी कितनी जगह कवर कर लेगा वो, इतनी जगह को कवर कर लेगा।
ठीक है? अब ये जो जगह कवर करेगा ना, कितनी जगह कवर करिए ये पूरी अंदर वाली, यही इस वृत्त का क्षेत्रफल होता है। यही क्या होता है? इस वृत्त का क्षेत्रफल होता है। आया समझ में कि कोई भी वृत्त कितनी जगह घेरता है, कोई भी वृत्त, आप मान लो कड़ा ले लीजिए, कड़े को आप अपनी कॉपी के पेज पर रख लीजिए, तो वो कॉपी के पेज पर जितने उसके अंदर की पूरी जगह घेरेगा ना, पूरी अंदर की साइड, वही उसका क्षेत्रफल होगा। परिधि क्या थी? उसकी कुल लंबाई है जो चारों साइड से, वो अलग चीज़ है, लेकिन वो अंदर उसके कितनी जगह घेर रहा है वो अलग है। जो अंदर जगह घेर रहा है वही उसका क्षेत्रफल कहलाएगा। आया समझ में? यस और नो? दोनों में अंतर समझना ज़रूरी है, इसलिए मैंने आपको ये अलग अलग तरीके से समझाया है। सभी बच्चे बताएँगे, आया समझ में क्षेत्रफल का मतलब क्या है? बहुत बढ़िया, ये आया तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब क्षेत्रफल समझ में तो आ गया, अब उसका फॉर्मूला क्या होता है? देखिए पहले क्षेत्रफल के बारे में कि वृत्त द्वारा घेरा गया स्थान, स्थान ही तो घेरता है। मान लो एक ये वृत्त मैंने यहाँ बताया बनाया है, तो उसने स्क्रीन पर कितनी जगह घेरी है, ये इतनी तो जगह घेरी है ये वाली, तो यही इस वृत्त का, सॉरी ये बाहर निकल गया, बाहर नहीं निकलेगा, यही इस वृत्त का क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल हो जाएगा। तो इस किसी भी जगह तो वृत्त द्वारा जितना भी स्थान घेरा जाता है वही उसका क्षेत्रफल कहलाता है। अब क्वेश्चन आएगा कि ये निकालेंगे कैसे, ये तो पता चल गया चलो हमें, लेकिन ये कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो उसके लिए एक फॉर्मूला होता है। मान लो ये एक वृत्त है जिसकी त्रिज्या है आर, तो ये कितनी जगह घेर रहा है, ये अंदर वाली जगह घेर रहा है ये, ठीक है, पूरी ये अंदर वाली पूरी जगह घेर रहा है, यहाँ से पूरी, यहाँ से अंदर। अब इसको, अब इसको हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो इसके लिए फॉर्मूला है कि ये जो अंदर का एरिया है जो मैंने डार्क किया है, इसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं पाई आर स्क्वायर से। पाई आर स्क्वायर से, जहाँ आर क्या है, इसकी त्रिज्या, या तो हम ऐसा कह सकते हैं कि पाई गुणा त्रिज्या का स्क्वायर, जो कि यहाँ लिखा हुआ है पाई गुणा त्रिज्या का स्क्वायर, लेकिन इसको याद करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, इसलिए हम वृत्त का क्षेत्रफल डायरेक्ट याद रखते हैं पाई आर स्क्वायर से, ठीक है। अब यहाँ भी इसका मतलब है पाई गुणा आर गुणा आर, ठीक है। इसको मैंने बहुत ही ऐसे ओपन करके दिखा दिया आपको और भी सॉल्व करके दिखा दिया है। पाई आर स्क्वायर का क्या मतलब है कि पाई का गुणा आर में करो और फिर आर में करो, ठीक है, जहाँ आर क्या है, इस वृत्त की त्रिज्या है। जैसे उदाहरण के लिए मैं एक उदाहरण ले लेता हूँ, मान लो एक वृत्त है, एक वृत्त है जिसके लिए कि जो त्रिज्या है वो है 21 सेंटीमीटर, कितनी है, 21 सेंटीमीटर। तो इसका यदि मुझे एरिया निकालना है, क्षेत्रफल निकालना है, तो वो कितना होगा, पाई आर स्क्वायर. अब पाई का मान क्या होता है, बाईस बटे सात, आर का मान कितना है? 21 दे रखा है यहाँ 21। अब ये आर स्क्वायर है तो दो बार गुणा होगा ना आर का, पाई गुणा आर गुणा आर, ठीक है। अब आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। सात से इक्कीस तीन बार कट गया, बस आपको इसका हल करना है, बाईस गुणा तीन गुणा इक्कीस। अब आपको इसका गुणा करना है, जो भी आंसर आएगा वही वही इस वृत्त का जो वृत्त दे रखा था इसका क्षेत्रफल होगा। मैंने इसका फाइनल आंसर नहीं बताया है, आप खुद से कैलकुलेट कर सकते हैं। मैं बस तरीका बता रहा हूं, मैं बस तरीका बता रहा हूं कि आपको कैसे सॉल्व करना है। आया समझ में कि पाई आर स्क्वायर आपको कैसे यूज करना है? सभी बच्चे बताएंगे ये समझ में आया क्या? सभी बच्चे बताएंगे ये समझ में आया? बहुत बढ़िया। चलिए, अगर ये समझ में आया है, ठीक है, अगर ये समझ में आया है तो एक और तरीके, एक और क्वेश्चन समझा देता हूं मैं आपको। मान लो यहां तो आपको त्रिज्या दी गई थी और आपने एरिया निकाल लिया था, मान लो आपको क्षेत्रफल ही दे दे, मान लो आपको क्षेत्रफल दे दे कि जो क्षेत्रफल है वो है 25 पाई, ठीक है। अब इसकी त्रिज्या निकालिए, त्रिज्या क्या होगी, ठीक है। तो इसको कैसे देखेंगे, देखिए हमें क्या दे रखा है क्वेश्चन के हिसाब से क्षेत्रफल है 25 पाई और हमारे हिसाब से क्षेत्रफल क्या होता है पाई आर स्क्वायर. तो इस क्षेत्रफल की जगह लिख देते हैं हम पाई आर स्क्वायर, और ये किसके बराबर है 25 पाई के बराबर, तो इसको कर दिया 25 पाई के बराबर, ठीक है। इसको मैं यहां लिख देता हूं सेम चीज को, पाई आर स्क्वायर बराबर 25 पाई। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, हमें आर की वैल्यू निकालनी है ना, तो हम इसको आर स्क्वायर की वैल्यू निकाल लेते हैं पहले, क्योंकि आर स्क्वायर है इसमें। तो आर स्क्वायर क्या हो जाएगा, पाई का इधर भाग देते थे 25 पाई बटे पाई। अब ये नीचे वाला पाई कौन सा आया है, जो ये पाई था वो यहाँ नीचे आ गया है, ठीक है। अब इस पाई से ये पाई कैंसिल हो जाएगा और आर स्क्वायर आ जाएगा 25। आप बता सकते हो अगर आर स्क्वायर 25 है तो आर कितना होगा, यदि आर स्क्वायर 25 है तो आर कितना होगा, सभी बच्चे बताएंगे, सभी बच्चे बताएंगे, सभी बच्चे बताएंगे। आर होगा, बिल्कुल सही बात है, आर होगा पांच के बराबर, यानी कि त्रिज्या आ जाएगी फाइव, ठीक है। यहां तक सभी को समझ में आया कि यदि वृत्त का त्रिज्या दे रखी हो तो क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं और क्षेत्रफल दे रखा हो तो त्रिज्या कैसे निकालते हैं। यस और नो जल्दी से बताइए। अगर नहीं समझ में आई है तो मैं दोबारा भी समझा दूंगा, लेकिन आपको बताना पड़ेगा उसके लिए। हाँ, सुमन जांगरा के नाम से जो बच्चा है, आप ये बताइए आपका डाउट कहाँ है। कोई बात नहीं, समझ में नहीं आई, लेकिन आप ये बता दीजिए कि क्या समझ में नहीं आया ताकि मैं वही चीज समझा सकूं।
सर ये फिर से समझा दो ये पाँच वाला।
कौन सा?
ये नीचे वाला सर।
ये क्या? क्वेश्चन?
हाँ जी।
ठीक है, मैं इसको फिर से समझा देता हूँ। देखिए, मैं इसको दोबारा से लिख रहा हूँ। मैंने बोला कि मान लो किसी क्वेश्चन में आपको दे कि एक वृत्त है जिसका आपको क्षेत्रफल दे रखा है 25 पाई 25 पाई, और आपसे पूछे कि उसकी त्रिज्या ज्ञात कीजिए, उसकी त्रिज्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो आपको कैसे करना है? देखिए, क्वेश्चन के हिसाब से दे रखा है कि वृत्त का क्षेत्रफल है 25 पाई, लेकिन हम जानते हैं कि जो वृत्त का क्षेत्रफल होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर. इसका मतलब 25 पाई बराबर हो जाएगा पाई आर स्क्वायर के। क्यों होगा, समझ में आया? ये बताइए आप, समझ में आया? सुमन जांगरा के नाम से जो बच्चा है, आप बताइए, ये समझ में आया? इसको समझाऊं दोबारा, पाई आर स्क्वायर बराबर 25 पाई कैसे होगा?
फिर से समझाओ सर ये पच्चीस वाला नहीं समझ में आया सर.
हाँ यही देखिए, मैंने सूत्र बताया था, अभी फॉर्मूला बताया था, वृत्त का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है? आप अनम्यूट कर लीजिए।
Pi r square pi r square sir.
pi are square होता है। ये होता है हमारे हिसाब से जो हमें याद है, ठीक है, ये होता है हमारे हिसाब से। लेकिन क्वेश्चन में क्या दे रखा है? क्वेश्चन में ये दे रखा है कि वही जो क्षेत्रफल है वो 25 पाई के बराबर है। इसका मतलब क्या है कि हमें पता है कि पाई आर स्क्वायर होता है, क्वेश्चन में दे रखा है 25 पाई, ये दोनों एक ही चीज है ना, तो हम दोनों को बराबर कर देते हैं। पाई आर स्क्वायर जो हमें पता है वो होगा 25 पाई के बराबर। अब इससे फायदा क्या होगा? देखिए, इससे फायदा ये होगा कि ये तो एक संख्या है ना 25 पाई तो, और यहाँ जो हमने फॉर्मूला लगाया है उसमें हमें आर नहीं पता, उसमें हमें आर नहीं पता, तो इस समीकरण से जो हमारा बना है ना पाई आर स्क्वायर बराबर 25 पाई, इससे हम आर का मान निकाल सकते हैं। आया समझ में?
यस सर.
आया ना कि जो क्षेत्रफल हमें पता है वो होता है पाई आर स्क्वायर, क्वेश्चन में दे रखा है 25 पाई, तो ये दोनों बराबर हो जाएँगे। अब यहाँ से पूरा समझा के बताऊँ, ये वो समझ में आ गया था आगे का, आगे का समझ में आ गया था, आ गया था समझ में, ठीक है। वैसे आप इसको निकाल सकते हो कि आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा 25 पाई अपॉन पाई बटे पाई, क्योंकि यहाँ पाई ये गुणा में है, जो ये वाला पाई जो गुणा में है वो यहाँ नीचे भाग में आ जाएगा, तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा, आर स्क्वायर बराबर 25 आ जाएगा, और यहाँ से आर का मान आप 5 निकाल सकते हो। ठीक है, चलिए अगर ये सभी के समझ में आया है तो अब हम एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 118, बहुत ही आसान सवाल है। देखिए अब ये ना किसी को गलत नहीं करना, क्वेश्चन नंबर 118 पहली चीज़ तो ये कि सभी बच्चे पोल सेक्शन में ही आंसर करेंगे, कमेंट में कोई भी आंसर नहीं लिखेगा। दूसरा ये क्वेश्चन में दे क्या रखा है, त्रिज्या हमें पता है कि सात सेंटीमीटर है, त्रिज्या पता है तो क्षेत्रफल तो आसानी से निकाल ही सकते हैं। अभी हमने जो क्षेत्रफल का फॉर्मूला पढ़ा था वो लगाइए, आपका क्षेत्रफल बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। सभी बच्चे इसको सॉल्व करेंगे। बहुत बढ़िया, आपका आंसर आना तो स्टार्ट हो गया, बहुत ही बढ़िया बात है, बहुत बढ़िया। काफी बच्चे हाँ अभी आंसर तो दे रहे हैं, जो कि अच्छी बात है। देखिए जल्दबाजी में ना गलत मत कर देना, बस आंसर आना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है कि जो भी आंसर आ रहा है ना वो सही हो, ठीक है। इसलिए अगर आपका आंसर आ रहा है तो आप एक बार उसको चेक कर लीजिए। बहुत बढ़िया, काफी बच्चे आंसर दे चुके हैं, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। सात बज के अट्ठाईस मिनट हुए हैं, सात बज के उनतीस मिनट तक हम वेट करते हैं, पूरा एक मिनट है आपके पास। सभी बच्चे आंसर करेंगे, एक मिनट है आपके पास, पूरा एक मिनट है आपके पास, जल्दी से आंसर कीजिए। चालीस सेकंड्स और बचे हैं, फोर्टी सेकंड्स और हैं, चालीस सेकंड्स और बचे हैं, तीस सेकंड्स बचे हैं, thirty seconds, last thirty seconds. हाँ, इस बार ना काफी बच्चों ने एकदम सही आंसर किया, बहुत बढ़िया, शाबाश, बहुत बढ़िया। बीस सेकंड्स और बचे हैं, ट्वेंटी सेकंड्स और हैं, बीस सेकंड्स और हैं, दस सेकंड्स और बचे हैं, five second last, five, four, three, two, one, समय समाप्त।
चलिए, अब हम इस क्वेश्चन को समझ लेते हैं। देखिए, हमें क्या दे रखा है? आर बता, बराबर है सात, यानी कि जो त्रिज्या है वो है सात। तो त्रिज्या को हम आर से लिखते हैं तो आर हमें दे रखा है सेवन सेंटीमीटर। वृत्त का क्षेत्रफल हमसे पूछा है। अब जो वृत्त का क्षेत्रफल है, जो हम जानते हैं, जो फॉर्मूला, वो होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है? अब आर की वैल्यू तो यहाँ से हमें पता है सात तो चलिए पाई की वैल्यू रख लीजिए। सॉरी are की तो पहले पाई की वैल्यू क्या है? पाई की वैल्यू क्वेश्चन में भी दे रखी है, बाईस बटे सात यूज़ करनी है। तो बाईस बटे सात गुणा आर कितना है? सेवन। तो सात का स्क्वायर है मतलब सात का दो बार गुणा होगा। सात का अगर स्क्वायर है तो मतलब सात का दो बार गुणा होगा। अब इसको तो हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं कि सात से सात कैंसिल हो गया और यहाँ हमें बचेगा बाईस गुणा सात। अब बाईस गुणा सात, यदि आपको बाईस का पहाड़ा डायरेक्ट आता है तो बाईस सत्ते होते हैं एक सौ चौवन। एक सौ चौवन आएगा या आप आसानी से इसको गुणा कर भी सकते हो। अब देखिए क्वेश्चन क्या आ रहा है? क्वेश्चन ये है कि जो यूनिट है यहाँ, जो इकाई है इसकी, वो है सेंटीमीटर स्क्वायर। क्या है? सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ऐसा क्यों हो रहा है? सेंटीमीटर स्क्वायर क्यों हो रहा है वो आपको ध्यान से समझना है। देखिए जो फॉर्मूला है वो क्या होगा? अच्छा इसको ना मैं थोड़ा सा इरेज कर देता हूँ। हाँ यहाँ आपको ध्यान से समझना है। फॉर्मूला क्या है? वो है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। पाई तो एक संख्या है, इसको छोड़ देते हैं, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं आर गुणा आर. अब यहाँ आर क्या है? आर हमें दे रखा है सेंटीमीटर में, ठीक है, आर हो गया सेंटीमीटर में, ये आर भी हो गया सेंटीमीटर में, ठीक है। तो जैसे ए गुणा ए करने पे क्या आता है, ए स्क्वायर आएगा ना, इसी तरह ये भी सेंटीमीटर और ये भी सेंटीमीटर है, इन दोनों का गुणा जब होगा तो जो यूनिट है वो इकाई है वो हो जाएगी सेंटीमीटर स्क्वायर। इसलिए आपको ध्यान रखना है कभी भी जो क्षेत्रफल की इकाई होगी वो हमेशा स्क्वायर में आएगी, चाहे वो मीटर का स्क्वायर हो चाहे वो सेंटीमीटर का स्क्वायर हो, ठीक है। तो यहाँ सेंटीमीटर है अगर क्वेश्चन में तो ये सेंटीमीटर का स्क्वायर हो जाएगी, क्या हो जाएगी, सेंटीमीटर का स्क्वायर। तो 154 सेंटीमीटर का स्क्वायर यानी कि जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट आंसर है। ये समझ में आया ऑप्शन बी कैसे होगा सही? सभी बच्चे बताएँगे, ये समझ में आया? सभी बच्चे बताएँगे जल्दी से, सभी को समझ में आया ना? बहुत बढ़िया। अगर सभी के समझ में आया तो चलिए एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जो कि लगभग इसी प्रकार का है। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दे रखा है। देखिए इसी टाइप का क्वेश्चन मैंने अभी अभी कराया है, जहाँ मैंने 25 पाई लिया था क्षेत्रफल, मैंने हिंट भी दे दी है, जहाँ मैंने अभी 25 पाई लिया था क्षेत्रफल, यहाँ 25 पाई की जगह चौसठ पाई है, 64 पाई है। वृत्त का यह क्षेत्रफल दे रखा है, ध्यान रखना यह क्षेत्रफल दे रखा है वृत्त का 64 पाई, उसके हिसाब से आपको यह बताना है कि वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। सभी बच्चे आंसर करेंगे।
सभी अच्छा आंसर आना स्टार्ट हो गया, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बात है, बहुत बढ़िया। अभी तक जितने भी बच्चों ने आंसर किया है ना, अब अभी तक तो सबका सही है। हाँ जी बताइए, जितेश कुमार के नाम से जो बच्चा आपने हैंड रेज किया है, कोई डाउट है क्या? जितेश कुमार के नाम से जो बच्चा आपका आपने हैंड रेज किया है, कोई डाउट हो तो आप बता दीजिए। अच्छा, इस क्वेश्चन में काफी बच्चों ने आंसर किया है और अभी तक जितने भी बच्चों ने आंसर किया है ना सबका सही है। बहुत बढ़िया, शाबाश, बहुत बढ़िया। लास्ट तीस सेकंड और वेट करते हैं इस क्वेश्चन में, लास्ट थर्टी सेकंड्स और वेट करते हैं, उसके बाद हम इसको डिस्कस करेंगे। तीस सेकंड्स और है आपके पास, जल्दी से सॉल्व कीजिए। दो बच्चे और बचे हैं, देखिए दो बच्चे और हैं जिन्होंने आंसर नहीं किए, वो भी आंसर करेंगे। दो बच्चे और हैं जिन्होंने आंसर नहीं किए, जल्दी से आंसर करेंगे वो बच्चे भी। हाँ, एक बच्चा और बचा है, एक बच्चा और बचा और बीस सेकंड बचे हैं। एक बच्चा और है जिसने आंसर नहीं किया, सभी बच्चे आंसर करेंगे। बीस सेकंड्स और हैं आपके पास, दस सेकंड्स, लास्ट टेन सेकंड्स, जल्दी से आंसर कीजिए। लास्ट दस सेकंड्स और बचे हैं, five seconds last, five four three two one, समय समाप्त। अच्छा, इसको वैसे ज्यादा समझाने की जरूरत है नहीं, क्योंकि जितने भी बच्चों ने आंसर दिया, अच्छा सभी ने दे दिया, हाँ सभी का आंसर एकदम सही है, बहुत ही बढ़िया। देखिए फिर भी जल्दी से समझ लेते हैं, वृत्त का क्षेत्रफल क्या दे रखा है यहाँ? वृत्त का जो क्षेत्रफल है वो दे रखा है 64 पाई, ठीक है। और हमें पता है वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, मतलब हम पाई आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा 64 या चौसठ पाई, ठीक है। अगर मैं आर स्क्वायर की बात करूं तो आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा चौसठ पाई अपॉन पाई। अब ये अपॉन वाला पाई कहां से आया है, तो ये जो पाई था यहाँ गुणा में था, जब हमने इसको इधर ले गए तो ये बटे में आ गया, नीचे आ गया। अब इस पाई से ये पाई कैंसिल हो जाएगा, आर स्क्वायर की वैल्यू आ गई चौसठ, और यहाँ से आर की वैल्यू ये सभी का एकदम सही था कि एट सेंटीमीटर आएगी, ठीक है। तो ऑप्शन डी हमारा एकदम करेक्ट आंसर है, ठीक है, ऑप्शन डी एकदम करेक्ट आंसर है। अच्छा, अब इस पे ज्यादा टाइम नहीं लेते हैं क्योंकि ये सभी बच्चों का सही था। बहुत बढ़िया, शाबाश, ऐसे ही आंसर करते रहिए। चलिए इस टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन, इस टॉपिक का लास्ट है, इसके बाद हम दूसरा टॉपिक स्टार्ट करेंगे। इस टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 120।
क्वेश्चन नंबर 120 ये थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा। ये थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा। यहाँ आपको पाई की वैल्यू रखनी पड़ेगी। यहाँ पाई से पाई कैंसिल नहीं होगा। यहाँ पाई की वैल्यू आपको रखनी पड़ेगी बाईस बटे सात। इतनी हिंट मैंने दे दी है कि पाई की वैल्यू आप बाईस बटे सात रख के देखिए, फिर आपका आंसर शायद आएगा। ये भी सेम पिछले क्वेश्चन की तरह ही है। वृत्त का क्षेत्रफल दे रखा है 616 सेंटीमीटर स्क्वायर और आपको इसकी त्रिज्या बतानी है कि त्रिज्या क्या होगी। सभी बच्चे आंसर करेंगे। इसमें समय लगेगा, इसमें आप समय लीजिए। सात बज के छत्तीस मिनट हुए हैं, तीन मिनट लगे, पूरे तीन मिनट ले लो आप। सात बज के उनतालीस मिनट पे हम इसको डिस्कस करेंगे। समय ले लीजिए, जल्दबाजी कोई नहीं करेगा। सभी बच्चे आंसर करेंगे। समय ले लीजिए। अभी भी आपके पास समय है तो कोई भी बच्चा जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करेगा। जैसे पिछले क्वेश्चन में अभी सॉल्व किया था ना, वृत्त का क्षेत्रफल आपको क्या क्वेश्चन में दे रखा है 616 और हमें क्या पता है, उन दोनों को बराबर कीजिए, वहाँ से आपका आर या रेडियस निकल जाएगा। ओके, आंसर आना स्टार्ट हो चुका है, बहुत ही बढ़िया। आंसर आना स्टार्ट हो चुका है, बहुत बढ़िया। ठीक है, हाँ धीरे धीरे आंसर आ रहा है। अभी तक तो जितने भी बच्चों ने आंसर दिया ना, सबका एकदम सही है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
ओके, सात बज के उनतालीस मिनट हो गए, अभी भी हम थोड़ी थोड़ा समय रुकते हैं, कोई बात नहीं, जल्दबाजी नहीं है, थोड़े समय और रुकते हैं, जल्दबाजी नहीं है, थोड़े समय और रुकते हैं। तीस सेकंड्स और हैं आपके पास, थर्टी सेकंड्स और हैं। अभी भी चार बच्चे हैं जिन्होंने आंसर नहीं किया है, सभी बच्चे आंसर करेंगे। चार बच्चे और हैं जिन्होंने आंसर नहीं किया है। तीस सेकंड्स हैं आपके पास, बीस सेकंड्स और बचे हैं, ट्वेंटी सेकंड्स और हैं, ट्वेंटी सेकंड्स और हैं आपके पास, दस सेकंड्स बचे हैं, लास्ट दस सेकंड्स बचे हैं, जल्दी से आंसर कीजिए। पाँच seconds, five, four, three, two, one, समय समाप्त। अच्छा हाँ, वैसे जितने बच्चों ने आंसर किया है ना, ज्यादातर का आंसर सही भी है। चलिए देख लेते हैं। देखिए वृत्त का क्षेत्रफल हमें यहाँ क्वेश्चन में क्या दे रखा है, क्षेत्रफल हमें दे रखा है 616, और हमें क्या पता है, क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा 616। अब पाई का मान मैंने बताया था यहाँ बाईस बटे सात रखिए, बाईस बटे सात गुणा आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा 616। अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए इसके लिए हम बाईस बटे सात को दूसरी साइड ले जाएँगे तो कैसे होगा, सात नीचे है तो इसका इधर जाके गुणा हो जाएगा, 616 सात का तो गुणा हो जाएगा और 22 का यहाँ इधर गुणा हो रहा है, जब हम दूसरी साइड ले जाएँगे तो इसका भाग हो जाएगा। ठीक है, अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो 22 का भाग 616 में देते हैं। चलिए 616 में 22 का भाग देते हैं तो 22 दूनी चौवालीस, यहाँ से सात, यहाँ से एक बचा, सत्रह बचे छिहत्तर, बाईस अट्ठे एक सौ छिहत्तर। ठीक है, तो कितनी बार गया, 28 बार। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि 22 से ये 28 बार कट जाएगा, तो आर स्क्वायर आ गया 28 गुणा सात। आप अब आपको क्या करना है, 28 गुणा सात करना है, तो चलिए 28 गुणा सात भी कर लेते हैं। 28 इंटू सेवन कितना होगा, सात अट्ठे छप्पन हासिल पांच, सात दूनी चौदह और पांच उन्नीस, एक सौ छियानवे। आर स्क्वायर आ गया 196। ठीक है, तो मैं इसको आगे यहां कर लिख रहा हूं, आर स्क्वायर कितना है 196, तो यहां से आर कितना आएगा। अब इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यहां से आर कितना आएगा, तो आर एक तरह से तो मैं ये लिख सकता हूं अंडर रूट 196, लेकिन अब अंडर रूट 196 की वैल्यू कैसे निकालूं, क्वेश्चन है ये। तो देखिए अब इसके लिए आपको अलग से समझना है। हाँ जी, वैसे चौदह आएगी, बिल्कुल सही बात है आपकी।
अगर आपको सभी के वर्ग या वर्गमूल याद है तो आप यहाँ से कह सकते हो डायरेक्ट कि ये अंडर रूट एक सौ छियानवे का मतलब होता है चौदह मतलब चौदह का स्क्वायर होता है एक सौ छियानवे। ठीक है? अब होता कैसे चलिए हम एक सौ छियानवे के वर्गमूल निकाल के देखते हैं। तो इसको हम अभाज्य गुणनखंड विधि से करते हैं कि एक सौ छियानवे के वर्गमूल हम कैसे निकाल सकते हैं। ठीक है? तो यहाँ क्या करता हूँ मैं, एक सौ छियानवे के मैं अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं। अभाज्य गुणनखंड कुछ इस तरह से निकालते हैं। सबसे पहले हम दो का भाग देते हैं। दो नम अठारह, दो अट्ठे सोलह। फिर से दो का भाग जा रहा है तो दो का दीजिए। दो चौके आठ, दो नम अठारह। अब इसके बाद उनचास में तीन का जाता है क्या? नहीं जाता। अगली तीन से अगली अभाज्य संख्या कौन सी है? पाँच। पाँच का भाग जाता है क्या उनचास में? नहीं जाता। पाँच से अगली अभाज्य संख्या कौन सी है? सात। सात का उनचास में भाग जाता है? बिल्कुल। सात का जाता है सात सत्ते उनचास। ठीक है? अब सात में भी सात का जाएगा, सात एकम सात। तो हमें जब तक भाग करना होता है, जब तक कि यहाँ वन नहीं आ जाए। वन आ गया तो अब मतलब हमें अभाज्य गुणनखंड मिल चुके हैं दो गुणा दो गुणा सात गुणा सात। तो मैं एक सौ छियानवे को लिख सकता हूँ दो गुणा दो गुणा सात गुणा सात। ठीक है? अब इसको आप चेक भी कर सकते हो। इन, इनका चारों का जब आप गुणा करोगे तो एक सौ छियानवे ही आएगा। ठीक है? अब हमें किसकी वैल्यू निकालनी थी? अंडर रूट एक सौ छियानवे की। ठीक है? इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, अंडर रूट दो गुणा दो गुणा सात गुणा सात। बस मैंने इसको ऐसे लिख लिया है। अब क्या करना है? हमें बस जोड़े बनाने हैं दो दो के। एक जोड़ा तो ये बन गया और एक सेम संख्या का जोड़ा बनता है ना तो एक तो ये बन गया और एक ये बन गया। तो पहले वाले जोड़े से जब हम बाहर निकालेंगे तो केवल एक ही संख्या आती है। जब हम अंडर रूट से बाहर लाते हैं तो दो में से एक ही संख्या आएगी तो ये दो हो जाएगा। गुणा इसमें से भी ला सकते हैं, बिल्कुल ये भी आ जाएगा तो ये भी सात आ जाएगा और अंडर रूट के अंदर क्या रहेगा? कुछ भी नहीं, वन रहेगा, ठीक है। और इसकी वैल्यू वन ही रहती है तो इसको हम लिखते नहीं है। अब अंडर रूट के अंदर कुछ नहीं बचा तो बाहर आ गए सात दूनी चौदह। इसका मतलब स्क्वायर रूट 196 का जो मान है वो हो गया अंडर रूट एक सौ छियानवे का मतलब है कि उसका मान हो गया चौदह, और यही हमने यहाँ लिखा है कि आर का मान चौदह आ गया। और इसमें यही पूछा था कि वृत्त की त्रिज्या क्या है, तो वो हो जाएगी चौदह सेंटीमीटर। ठीक है, ये थोड़ा सा समझने लायक था। अब आप इसमें बताइए ये आपको समझ में आया या नहीं आया? दो गुणा सात कैसे, दो गुणा सात कैसे कर रहे हो आप? मुझे ये समझ में नहीं आया, दो गुणा सात कैसे किया? आंसर चौदह आएगा।
सर सात दूनी चौदह होते हैं सात दूनी चौदह सर।
हाँ तो वो कैसे हुआ? सात दूनी चौदह क्यों, क्यों किया आपने सात गुणा दो?
सही है।
अच्छा वहाँ से किया, ठीक है ठीक है, सात दूनी चौदह आपने वर्गमूल निकाला तब किया, ठीक है।
हाँ जी। हाँ जी वर्गमूल निकालना भी किया था सर।
अच्छा ठीक है, सभी को समझ में आ गया ना, बहुत ही बढ़िया। तो हमारा जो ऑप्शन बी है वो एकदम करेक्ट है, बहुत बढ़िया, सभी को समझ में आ गया। तो चलिए अब हम अपना अगला कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। अभी तक तो देखो हम वृत्त का क्षेत्रफल पढ़ रहे थे, अब अर्धवृत्त यानी कि जो आधा वृत्त होता है जिसको हम सेमी सर्कल कहते हैं, उसका क्षेत्रफल क्या होता है, ठीक है। चलिए उसके लिए ध्यान से समझना है, ये बहुत ही आसान है। पूरे वृत्त का जितना क्षेत्रफल होगा, देखिए घेरने का क्या मतलब है, मान लो ये पूरा वृत्त है, ठीक है, ये पूरा वृत्त है, अब ये जितना भी स्थान घेरेगा इसका आधा वृत्त उसका आधा ही तो स्थान घेरेगा। इसका मतलब क्या है कि जो अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होगा वो अर्धवृत्त के द्वारा घेरा गया स्थान होगा। अब वो कितना स्थान घेरेगा, मान लो ये अर्धवृत्त है, ठीक है, तो ये स्थान ये वाला घेरेगा, नीचे वाला, ये वाला। और यदि ये पूर्ण वृत्त होता, पूर्ण वृत्त होता तो इसका इस, इसका एरिया कितना था, इसका क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या था? अगर ये पूर्ण वृत्त पूरा ही वृत्त होता तो इसका क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या पढ़ा था अभी हमने?
Pi r square.
Pi are square, बिल्कुल। देखिए पाई आर स्क्वायर तो घेरा जा रहा है इस पूरे वृत्त के द्वारा, और फिर आधे वृत्त के द्वारा कितना स्थान घेरा जाएगा, इसका आधा, मतलब इसका एक बटे दो, दो का भाग दे दो। आया समझ में ये पाई आर स्क्वायर बटे दो, ये होगा अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। ये आया सभी के समझ में, सभी बच्चे बताएँगे। देखिए क्षेत्रफल का मतलब क्या होता है कि कितना स्थान घेर रहा है। पूरा वृत्त जितना स्थान घेरेगा, अर्धवृत्त उसका आधा ही तो स्थान घेरेगा। यस, चलो बहुत बढ़िया। तो हम इसको कह सकते हैं पाई आर स्क्वायर बटे दो, या फिर इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। देखिए पाई आर स्क्वायर बटे दो है ना, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि एक बटे दो को आप अलग लिख लीजिए और पाई आर स्क्वायर को अलग लिख लीजिए, एक ही बात है, दोनों की एक ही बात है। तो जो इसका क्षेत्रफल है वो होगा पाई आर स्क्वायर बटे दो या एक बटे दो गुणा पाई गुणा आर स्क्वायर. ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ये आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 121, क्वेश्चन नंबर 121, बस आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। यह अर्धवृत्त है इसलिए आपको ध्यान रखना है, यहाँ अर्धवृत्त है, ठीक है, इसलिए आपको ध्यान रखना है। इसका क्षेत्रफल बताना है कि क्या होगा। यदि इस अर्धवृत्त की जो त्रिज्या है वो 14 सेंटीमीटर है, 14 है, तो आपको इसका क्षेत्रफल बताना है।
सभी बच्चे आंसर करेंगे, इसमें भी समय लगेगा। सात बज के अड़तालीस मिनट हुए हैं, इसमें भी हम तीन मिनट रुकते हैं। सात बज के इक्यावन मिनट पे हम इसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, तीन मिनट है आपके पास पूरे, आप सॉल्व कर लीजिए। जल्दबाजी में कोई भी आंसर नहीं करेगा। आप बस फॉर्मूला अप्लाई कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। बहुत बढ़िया, आंसर आना स्टार्ट हो चुका है, आपके पास दो मिनट और हैं। बहुत बढ़िया, शाबाश। हाँ, कुछ बच्चों ने आंसर किया है और ज्यादातर का आंसर सही भी है। बहुत ही बढ़िया, सभी बच्चे आंसर निकालेंगे। ठीक है, एक मिनट और बचा है आपके पास, एक मिनट और है। बहुत बढ़िया, चलो मतलब आंसर सही आ रहा है, आपके समझ में तो आ रहा है, काफी बच्चों का सही आंसर है। बहुत ही बढ़िया, सभी बच्चे आंसर करेंगे। एक मिनट और बचा है, लास्ट फोर्टी सेकंड्स, चालीस सेकंड्स और बचे हैं, जल्दी से आंसर कीजिए अब। चालीस सेकंड्स और बचे हैं, तीस सेकंड्स, थर्टी सेकंड्स और हैं आपके पास, तीस सेकंड्स और हैं, जल्दी से आंसर कीजिए। दो बच्चे और हैं जिन्होंने आंसर नहीं किया। ट्वेंटी सेकंड्स, बीस सेकंड्स और हैं, जल्दी से आंसर करो। बीस सेकंड, दो बच्चे और हैं जिन्होंने आंसर नहीं किया, सभी बच्चे आंसर करेंगे। पंद्रह सेकंड्स और बचे हैं, दस सेकंड्स, लास्ट टेन सेकंड्स।
Five seconds five four three two one चलिए, समय समाप्त। चलिए, अब इस क्वेश्चन को हम डिस्कस कर लेते हैं कि इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है। देखिए क्वेश्चन में तो त्रिज्या दे रखी है ना अर्धवृत्त की, और हमें इसका त्रिज्या मतलब are they रखी है रेडियस are they रखा है हमें 14 सेंटीमीटर और हमें क्या बताना था? हमें ये बताना है कि इसका क्षेत्रफल क्या होगा। ठीक है अच्छा इसको मैं दोबारा लिख लेता हूँ, ये बहुत ही पतला है। इसका क्षेत्रफल क्या होगा? क्षेत्रफल अभी हमने पढ़ा था, इसका होता है एक बटे दो गुणा पाई आर स्क्वायर मतलब जो पूरे वृत्त का क्षेत्रफल था उसका आधा। चलिए अब इसकी वैल्यूज़ रख के देख लेते हैं। तो एक बटे दो तो ऐसे ही कि ऐसे रहेगा रहेगा। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर स्क्वायर है तो चौदह का दो बार गुणा होगा। ठीक है, अब यहाँ से इसको कैसे सॉल्व करना है? सात से चौदह कटेगा दो बार और इस दो से ये दो कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर कितना बचा? बाईस गुणा चौदह। जल्दी से सभी बच्चे बाईस गुणा चौदह करके बताइए कितना आएगा आंसर। बाईस गुणा चौदह करके बताइए, सभी बच्चे बताएँगे, सभी बच्चे बाईस गुणा चौदह करके बताएँगे, वही आंसर होगा। राहुल मेहरा और अंशुल शर्मा और सौरभ के नाम से तीन बच्चों ने अभी तक आंसर दिया है। हाँ जी, हुसैन खान। सभी बच्चे आंसर करेंगे, सभी बच्चे आंसर करेंगे। चार बच्चों ने आंसर किया केवल। रईस, विनोद राजपूत, प्रिंस कुमार, जितेश कुमार। चलिए, हाँ जी, बहुत बढ़िया। इसका जब हम गुणा करेंगे तो ये आएगा हमारे पास 308 और मैंने अभी बताया था ना सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, क्योंकि ये सेंटीमीटर में है तो इसकी यूनिट सेंटीमीटर स्क्वायर में होगी। बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ऑप्शन ए हमारा आंसर होगा। यह ध्यान क्या रखना था कि ये एक बटे दो को भूलना नहीं है, क्योंकि अर्धवृत्त था इसलिए एक बटे दो का गुणा होगा, ये दो का भाग होगा। कैसे कह लो आप, एक बटे दो का गुणा कर लो या दो का भाग कर लो, दोनों एक ही बात है। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन तो ये तो हो गया, इसका ऑप्शन ए करेक्ट है। अब आज का लास्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122, ये आसान है। यहाँ आपको पाई की वैल्यू भी नहीं रखनी ना, ये आसान है इसलिए। क्वेश्चन नंबर 122, यहाँ क्योंकि पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, मैं हिंट दे रहा हूँ, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, वो आपको ये आपको सॉल्व करना है। इसमें आपको अर्धवृत्त का क्षेत्रफल दे रखा है 50 पाई, और यहाँ से आपको उस वृत्त की त्रिज्या बतानी है। जल्दबाजी कोई नहीं करेगा।
देखिए, जल्दबाजी में गलत नहीं करना है। ठीक है, आंसर आना स्टार्ट हो चुका है। सात बज के चौवन मिनट हुए हैं, सात बज के छप्पन मिनट पे हम इसको डिस्कस करेंगे। सात बज के छप्पन मिनट पे डिस्कस करेंगे। दो मिनट है आपके पास, बहुत बढ़िया। हाँ अभी सही आंसर कर रहे हैं काफ़ी बच्चे, बहुत ही बढ़िया। ठीक है हाँ जी, अभी काफ़ी बच्चों का सही है, बहुत ही बढ़िया। एक मिनट और है, सात बज के पचपन मिनट हो चुके हैं, एक मिनट और है। आधे से ज़्यादा बच्चे आंसर कर चुके हैं। आधे से ज़्यादा बच्चे आंसर कर चुके हैं। तीस सेकंड्स और बचे हैं, थर्टी सेकंड्स और हैं आपके पास। ट्वेंटी सेकंड्स और बचे हैं, बीस सेकंड्स और हैं, ट्वेंटी सेकंड्स और हैं आपके पास। पंद्रह सेकंड्स बचे हैं, जल्दी से आंसर कीजिए, पंद्रह सेकंड्स बचे हैं। दस seconds last, last ten seconds, five seconds, five, four, three, two, one, समय समाप्त। चलिए अब हम इसको देख लेते हैं। हाँ जी, अच्छा सभी बच्चों ने आंसर तो किया है, चलिए बहुत बढ़िया। देखिए हमें क्या दे रखा है कि अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या है वो दे रखा है हमें 50 पाई। और कोई बताएगा अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होता कितना है? कोई भी बोल के बताएगा, कोई भी?
One by two into pi r square.
One by two into pi r square, बहुत बढ़िया। चलिए ये होगा हमारा पचास पाई के बराबर, ठीक है, ऐसा लिख सकते हैं। अब देखिए हमें क्या निकालना है, आर, तो मैं इसको ना अलग तरीके से लिख देता हूँ, एक बटे दो गुणा पाई गुणा आर स्क्वायर बराबर पचास। बस सेम चीज को मैंने दूसरी तरह से लिखा है कि मैंने यहाँ ये गुणा और लगा दिया है, ठीक है। अब इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए हमें आर की वैल्यू निकालनी है तो बाकी के सभी को हम दूसरी साइड ले जाएँगे। तो आर स्क्वायर लिख सकते हैं, पचास पाई तो ऐसे के ऐसे रहेगा। इस साइड यदि मैं देखूँ तो दो यहाँ भाग में है तो दूसरी साइड जाके ये तो हो जाएगा गुणा में। और जो गुणा में है क्या पाई, ये आ जाएगा भाग में। ठीक है? तो यहाँ से तो एक चीज़ मुझे पता चल गई कि पाई से पाई आसानी से कैंसिल हो गया और आर स्क्वायर बराबर आ गया पचास गुणा दो यानी कि सौ। अगर आर स्क्वायर सौ है तो आर का मान कितना होगा जल्दी से बताइए। यदि आर स्क्वायर सौ है तो आर का मान कितना होगा? यानी कि सौ किसका वर्ग होता है, किसका स्क्वायर होता है? लिख के बताइए। अच्छा सभी बच्चे बोलने लगेंगे तो काफ़ी डिस्टरबेंस आएगा। लिख के बता दीजिए। बहुत बढ़िया। आर का मान कितना आएगा? बहुत ही बढ़िया, दस सेंटीमीटर। बहुत बढ़िया, शाबाश। आर का मान आएगा दस सेंटीमीटर। इसका मतलब जो ऑप्शन बी है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। चलिए यहाँ तक बताइए, यहाँ तक किसी को डाउट? डाउट है कि ये बताना है आपको, कोई डाउट है कि यहाँ तक? यहाँ तक सभी बच्चे बताएँगे। हाँ जी, सुमन जांगरा के नाम से बच्चा है, बताइए क्या डाउट है? हुसैन खान, मैंने ये पूछा कोई डाउट है क्या? आपका वाई टाइप करने का मतलब है आपका कोई डाउट है, बताइए क्या डाउट है? दो बच्चों ने वाई टाइप किया है, सुमन जांगरा और हुसैन खान। अच्छा नहीं है, अभी कर दिया, अच्छा नहीं है, ठीक है,
सर गलती से हो गया।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए, अच्छा किसी का कोई डाउट नहीं है तो चलिए अब होमवर्क की बात कर लेते हैं जल्दी से। आज थोड़ा सा ही होमवर्क है क्योंकि आज हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा है, वृत्त का क्षेत्रफल। आज हमने वृत्त का क्षेत्रफल पढ़ा है तो इसी का ही होमवर्क होगा, ठीक है। वृत्त का क्षेत्रफल है, इसका होमवर्क क्या होगा देखिए, सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे। प्रश्नावली 9.1, अच्छा मैं इसको यहाँ से इरेज कर देता हूँ, मैं दोबारा से। प्रश्नावली 9.1, क्वेश्चन नंबर एक, दो और तीन, मैं इसको जूम कर रहा हूँ थोड़ा सा, सभी बच्चे स्क्रीनशॉट लेंगे, सभी बच्चे स्क्रीनशॉट लेंगे इसका। पाँच तक गिन रहा हूं मैं, five four three two one, ठीक है, सभी ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। प्रश्नावली 9.2 और है, इसको मैं हटा के मैं दोबारा से कर दे रहा हूं। प्रश्नावली 9.2 और है, क्वेश्चन नंबर वन, टू और थ्री, ठीक है, बस ये और है। आज का होमवर्क इतना ही था, आज का होमवर्क बस इतना ही था, ठीक है। तो बस आज की क्लास यहीं तक थी, इतना ही था आपका होमवर्क। अगर आपका कोई डाउट है तो आप अपने डाउट्स पूछ सकते हो, अगर कोई डाउट नहीं है तो बस क्लास यहीं तक, ठीक है। Okay, bye bye, bye everyone, good night, good night, bye bye.